नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर बिंडी एक ऐसे सब्जी है जो बच्चों से लेकर बुजरगों तक सभी को पसंद होती है तो आज मैं आपके साथ में प्याजी भिंडी की बहुती टेस्टी पांच मिन पर बनने वाली रेसिपी शेयर करूंगी तो जु दोने के बाद में और उसके बाद इसको अच्छे तरीके से पूछफ लीजी और को पूछने के बाद का टिए तो यह प्रौसस करके ना इसलिए झजरूरी होता है कि अगर हम घिली-खिली भिंडी को काटके बना लेते है तो पहुत ही लस्लसी बनती है इसलिए अच्छे से सुखा कर ही इसको काटना है साथ में दो मीडियम साइज के प्याज लिए थी उसको इस तरीके से मैंने लच्छो में कट कर लिया है यह देखिए पतले लच्छो में कट कर लेंगे आधा इंच अध्रक पारिक कट कर लिया है तीन से चार लहसुन की कली बारिक कट कर ली है और तो हरी मेर्च कर लिए ही कट, तो हरी मेर्च की कौन्टिटी आप अपने तेस्क एकॉडिंग कम जादा कर सकते हैं, तो सब्जी तो पूरी कट करके तयार कर ली है मैंने, अब चली फटा-फट से सब्जी बनानी की प्रॉसेस में चलते हैं, अब इसमें डालेंगे हम सर्सो का सर्सो का तेल डाल दिया है सर्सो के तेल में बनाईएगा तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप को यह जो टेल खाते हैं उसको इस तेल को गरम हो नहीं देंगे, गरम हो चुका है, इसमें डालेंगे, आदा-चमच मस्टर्च्ट जीरा, दोनों चीजों को अच्छे साथ ही साथ में लहसुल और अद्रक थोड़ा सा हम इनको भूनने देंगे बिल्कुल धीनी आज रखेंगे आज को ज्यादा तेज नहीं करना है और इतना ही भूनना है कि इसका हलका सा कच्छापन चले जाए पर लहसुल का बहुत ज्यादा कलर चेंज नहीं होना चाहिए तो लहसुल हमारा भून चुका है अब साथ ही साथ में इसमें जो प्याज कट करके रखे हैं उन्हें भी डाल देने वाली हूँ प्याज आप चाहें तो छोटी-छोटी बारिक वाली भी कट कर सकते ही पर जो भिंडी का साइज मैंने किया है उसी साइज में मैंने प्याज को भी कट किया है और बस इसको हमको मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर तक कुक करना है बहुत जादा इसको कलर नहीं चेंज करना ह है प्याज का मीडियम फ्लेम पर हम इसको फोड़ी देर तक कुक करेंगे प्याज यह देखिए काफी अच्छे से भून चुका है इसको मीडियम फ्लेम पर मैंने तीन से चार मिन तक भून लिया है बहुत जादा कलर नहीं चेंज करना है और अब इसी स्टेज में हम यह जो बढ़ेगा वरना भिंदी टूट सकती है और इसको ढखके भी नहीं पकाएंगे कि अच्छे से यह पक चुकी है लगभग 70-80% को खो चुकी है अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देंगे सूखे मसाले जिससे कि इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा आजर चमच हल्दी पाउड आजर चमच रच्छिली पाउडर लालमेच पाउडर आप अक्ते टेस्ट के कोडिंग कम जादा कर लीजेगा एक चौथाई चमच बुना हुआ जीरा पाउडर एक चमच सूखा धनिया पाउडर और साथी साथी नमक स्वादा नुसार अब इस स्टेज में डाल देंगे हम पटा-फट से सारे सुखे मसाले को सबजी में मिक्स करेंगे मसाली जलने नहीं चाहिए और मसाले डालने के बाद भी इसको दो से तीन मिनिट तक बढ़िया सा पका लेंगे भिंडी को इस तरीके से चलाना है कि भिंडी तूटनी नहीं चाहिए हमेशा भिंडी की सब्जी बनाते समय ध्यान रखना है कि भिंडी तूटनी नहीं चाहिए बहुत नाजुक होती है फ्रेश भिंडी तो ये देखिए 2 मिनिट मैंने इसको और भून लिया है आप चाहें तो इस पर गरम मसाला डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए पर मैं बिंडी की सबजी में गरम मसाला नहीं डालती हूँ इसका ओरिजल बिंडी का टेस्टी बहुत अच्छा लगता है अब गैस को बन करने के बाद पर एंड में हम डालेंगे आधा चम्मच अमचूर पाउडर खटाई के लिए इसको जरूर डालेगा तभी सबजी में प्रॉपर टेस्ट आएगा बहुत ही बढ़िया वाला मिक्स करेंगे और यह हमारी बिंडी की सब्जी बन कर त्यार हो चुकी है देखे कितनी बढ़िया वनी है आप इसे रोटी चपाती पराठा दाल चावल जिसके साथ में भी खाना चाहते हैं खा सकते हैं बहुत ही तेस्टी बनी है दोस्तो और चलिए फिर इसको गर्मा गरम सर्फ करते हैं तो आज की यह बहुती टेस्टी भिंडी की सब्जी की रेसिपी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक जरू कीजेगा साथ में अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो चानल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लीजेगा तो फिर मिल प्याख कर आपको की बेस्टी आपर आपको की बाही है तो लाइक सब्सक्राइ।